तो की हालचाल, सत श्री अकाल, मैं हूं neon man एंड गाइस आज हम लोग बात करने वाले हैं काफी बड़े यूट्यूबर FaZe Rug के बारे में। तो क्या FaZe Rug एंड उनके फैमिली लाइन को क्रॉस कर दिया ये काम करके? वेल, हुआ क्या कि first of all FaZe Rug एक बहुत ही अनफॉर्चुनेट news शेयर करते हुए एक ट्वीट किए थे कि उनका जो फैमिली डॉग है Bosley, he passed away. Now this is a very BAD NEWS and सब लोग अपना कंडोलेंसेस उनको पे कर रहे थे। बट इसके बाद FaZe Rug एंड उनके फैमिली ने एक ऐसा चीज कर दिया जिसके वजह से काफी ज्यादा लोग उनको हेट देने लगे। हुआ क्या कि सब लोग अपने अपने चैनल में एक वीडियो अपलोड किए with the same title, rest in peace Bosley, and तीनों अपने अपने चैनल्स में ये वीडियो को अपलोड किए within an interval of one hour. तो लोग बोलने लगे यार आपका family dog has just passed away and आप सब लोग अपने अपने चैनल में वीडियोस अपलोड करके व्यूज ले रहे हो उसके नाम पर। काफी डिस्गस्टिंग लगा ये चीज बहुत लोगों को। बट ये आउटरीच देखने के बाद FaZe Rug की तरफ से एक रिस्पॉन्स आया। उन्होंने ट्वीट करके बोला कि Bosley was our family dog and we loved him so much. At first वो लोग खाली इस टॉपिक पर एक वीडियो बनाए थे, बट then they decided कि सब लोग अपने अपने चैनल्स में अपना स्टोरी शेयर करेंगे विद बॉसली, इसीलिए सब लोग अपने अपने चैनल्स में वीडियोस अपलोड किए। I understand कि काफी सारे लोगों को ये चीज अच्छा क्यों नहीं लग रहा है, बट प्लीज अंडरस्टैंड कि ऐसे हमारे फैमिली के साथ फॉर द फर्स्ट टाइम हुआ एंड हम लोग ऐसा चीज for the first time deal कर रहे हैं, तो सब लोग अपने चैनल्स में इन्फॉर्म करना चाहते थे इस चीज के बारे में। हमारे फैमिली को अभी भी बहुत खराब लग रहा है and I hope you understand. इसके बाद वो एक और ट्वीट करके बताया कि इन वीडियो से जो भी पैसा कलेक्ट होगा वो पैसा को वो एक एनिमल रेस्क्यू चैरिटी में डोनेशन करने वाले हैं। उनका कोई भी खराब इंटेंशन नहीं था उन वीडियोस को लेकर। सो या गाइस, इस सिचुएशन में आपका क्या ओपिनियन है मेरे को कमेंट्स में जरूर बताना। एनीवेज चलिए अब आगे बढ़ते हैं, हम लोग बात करने वाले हैं हमारे प्राइम मिनिस्टर narendra modi के बारे में। Deepfakes and fake AI videos कितना ज्यादा बढ़ रहा है आप लोग को पता ही होगा। फाइनली हमारे प्राइम मिनिस्टर भी इस चीज के बारे में बात किए। उन्होंने कहा कि deepfakes are one of the biggest threats to society. वो रिक्वेस्ट किए सारे जर्नलिस्ट को इस टॉपिक से लोगों को अवेयर करवाने के लिए। इनफैक्ट वो अपना भी एक एग्जाम्पल शेयर करके बताया कि वो अपना ही एक deepfake वीडियो देखे थे गरबा डांस करते हुए, जबकि वो अपने स्कूल टाइम से कभी गरबा खेले ही नहीं है। सो या गाइस, आप लोग भी ध्यान रखना deepfake वीडियोस को लेकर। जब भी कोई वीडियो वायरल वगैरह होता है तो एक बार रिसर्च कर लिया करो कि ये रियल है या फेक। तो चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले हैं India vs Australia World Cup Final के बारे में। सो गाइस, कल था semifinal number two South Africa versus Australia and Australia ने साउथ अफ्रीका को हराकर अपना फाइनल में स्पॉट क्लेम कर लिया है, which means कि नाइनटीन्थ नवंबर को अहमदाबाद में India vs Australia World Cup Final conduct होगा। अब ये फाइनल मैच से रिलेटेड बहुत बड़े बड़े अपडेट्स आ रहे हैं, जैसे कि क्लोजिंग सेरेमनी होगा ऑफ द वर्ल्ड कप, फिर Indian air force will perform an air show, बहुत सारे बॉलीवुड स्टार्स भी इस मैच को अटेंड करेंगे एंड हमारे प्राइम मिनिस्टर भी ये मैच को अटेंड करेंगे। और इतना ही नहीं, बताया जा रहा है कि आईसीसी ने सभी previous world cup winning captains को भी इनवाइट किया है ये मैच को देखने के लिए। बट यार ये मैच से रिलेटेड एक अनलकी चार्म को पॉइंट आउट करके मैं आप लोगों को बता देता हूं, ये मैच के one of the on field umpires रहेंगे रिचर्ड केटलब्रो। अब ये अनलकी चार्म क्यों है? क्योंकि लास्ट टेन इयर्स में जब इंडिया कोई भी नॉकआउट मैच में जाते हैं आईसीसी इवेंट्स के एंड रिचर्ड केटलब्रो उसको अंपायरिंग कर रहे होते हैं तो India have lost all the matches. अब ये एक अनलकी चार्म है, बट एक पर्सन हमारे लकी चार्म बन सकते हैं, वो है अमिताभ बच्चन। क्योंकि जब इंडिया सेमीफाइनल्स जीते थे तब अमिताभ बच्चन ट्वीट करके बोले थे When I don't watch we win, which means कि जब वो इंडिया के मैचेस को नहीं देखते हैं इंडिया मैचेस जीतते हैं। तो ऑफकोर्स अब उनको भी इनवाइट किया गया होगा ये मैच को देखने के लिए, जिसके ऊपर रिएक्ट करते हुए उन्होंने ट्वीट किया, अब सोच रहा हूं जाऊं कि ना जाऊं। अब मैक्सिमम लोग उनसे रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि प्लीज सर आप मैच देखने मत जाओ, हम लोग को जीतना है ये वर्ल्ड कप। बट या I personally think कि इंडिया अभी इतने अच्छे फॉर्म में है कि कोई भी लकी चार्म या फिर अनलकी चार्म काम नहीं करेगा, हम लोग ही जीतने वाले हैं वर्ल्ड कप। एनीवेज चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले हैं fukra insaan एंड manisha rani के बारे में। तो fukra insaan एंड manisha rani का म्यूजिक वीडियो कब होने वाला है? वेल, वो लोग आज मिले, फोटोज अपलोड किए एंड fukra insaan थोड़ा अपडेट देते हुए कहे म्यूजिक वीडियो अपडेट बात चल रहा है। तो चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले हैं elvish yadav के बारे में। तो elvish yadav के अकाउंट को डिलीट कर दिया गया। जी हाँ गाइस, शायद आप लोगों को पता होगा कि elvish yadav का एक फाउंडेशन भी है, तो उसी के लिए एक इंस्टाग्राम पेज भी था जिसके बारे में अपडेट देते हुए elvish yadav पोस्ट करके दिखाया है, हाँ ये भी रोक दो। एंड पीछे हम लोग देख सकते हैं कि इंस्टाग्राम की तरफ से उनके अकाउंट को सस्पेंड कर दिया गया है। पता नहीं भाई इसके पीछे क्या ही रीजन हो सकता है। एनीवेज चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले हैं mc stan के बारे में। तो mc stan अपना बॉलीवुड डेब्यू करने वाले हैं। जहां गाइस रिसेंटली अनाउंस हुआ कि जो बॉलीवुड मूवी अभी आने वाला है फर्रे, उसमें mc stan अपना बॉलीवुड डेब्यू करने वाले हैं as a playback singer. Anyways चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले हैं Arjun Kapoor के बारे में। तो Arjun Kapoor एक ट्रोल को रिप्लाई किए। जहां गाइस आप लोगों को पता होगा कि रिसेंटली david beckham आए थे इंडिया में India versus New Zealand semifinal देखने एंड ऑफ कोर्स वो बहुत सारे सेलिब्रिटीज से मिले इंक्लूडिंग Arjun Kapoor. अब एक इंस्टाग्राम पेज ने उनके फोटो को लिया एंड हाइट डिफरेंस के बारे में बात करते हुए दिखाया कि गूगल में बताया जाता है कि david beckham का हाइट है 1.83 मीटर्स एंड Arjun Kapoor का हाइट है 1.78 मीटर्स, तो Arjun Kapoor लंबे क्यों लग रहे हैं? वेल, इस पर रिप्लाई करते हुए Arjun Kapoor नीचे कमेंट करके कहे, I am actually 183 centimetres, that's slightly over 6 feet, so let's not believe everything we read. मतलब कि भाई इंटरनेट में आप जो भी देखते हो वो सब कुछ राइट नहीं होता है। By the way talking about a Kapoor replying to a troll, तो let's talk about Harsh Vardhan Kapoor. If you don't know तो ये अनिल कपूर के बेटे हैं and he is the brother of Sonam Kapoor. तो ये भी जब david beckham से मिले थे, उनके साथ फोटो को पोस्ट किए, तो किसी ने इस फोटो के नीचे कमेंट कर दिया, उसने ये नहीं पूछा कि तू है कौन, जिस पर रिप्लाई करते हुए Harsh Vardhan Kapoor कहे, भाई वो मेरे घर पे आया, तू कौन है। एनीवेज चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले थगेश के बारे में। तो थगेश शो के सीजन 1 का फाइनल एपिसोड आने वाला है, जहां इसके बारे में वो पोस्ट करके बताया कि 21 नवंबर 7 पीएम को ये एपिसोड आ जाएगा। तो चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले एक टर्किश मैन के बारे में जिन्होंने अपने गर्लफ्रेंड के लिए लिमिट क्रॉस कर दिया भाई। सो गाइस टर्की में एक आदमी ने क्या किया, वो कुरियर कंपनी का डिलीवरी पर्सन थे एंड उनको एक असाइनमेंट मिला था ऑफ डिलीवरिंग 33 आईफोन्स। Now apparently ये डिलीवरी कभी हुआ ही नहीं, तो कंपनी ने पूछताछ किया एंड बाद में पता चला वो आदमी ने आईफोन्स को चुरा लिया था ताकि वो अपने गर्लफ्रेंड को एक कार गिफ्ट कर पाए। तो जब पुलिस ने उनकी गर्लफ्रेंड के साथ पूछताछ किया कि क्या आपको पता था कि इन्होंने ये किया है, तो वो बोली कि उनको तो पता ही नहीं था, ये स्टोलन मनी से कार खरीदा हुआ है। भाई साहब प्यार करो तो ऐसा करो वरना ना करो। तो चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले हैं नाना पाटेकर इंसिडेंट के बारे में। सो गाइस लास्ट वीडियो में मैंने आप लोग को एक इंसिडेंट दिखाया था जहां पर नाना पाटेकर का अपेरेंटली एक शूटिंग चल रहा था एंड अचानक से पीछे से एक बच्चा आकर उनसे सेल्फी लेने लगा था, but he slapped him. Later उन्होंने वीडियो पोस्ट करके अपोलोजाइज किया फॉर दिस, क्योंकि इनके स्क्रिप्ट में ऐसा ही कुछ लिखा हुआ था एंड ही डिडंट रियलाइज कि एक नॉर्मल बच्चा आ गया था पीछे से। तो फाइनली वो बच्चे के तरफ से भी एक रिएक्शन आया एंड उन्होंने कहा कि उनको बहुत इंसल्टिंग लगा ये behaviour from Nana Patekar. And Nana Patekar अपने वीडियो में जो बोले थे कि बाद में वो बच्चा को बुलाए थे बट वो भाग चुका था, इसके ऊपर भी वो बच्चे ने कहा कि उनको कोई नहीं बुलाया था, ये गलत है। सो या तो चलिए अब कुछ अचीवमेंट्स के बारे में बात करते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल टेक्निकल सहाज ने कंप्लीट कर चुके हैं हंड्रेड के सब्सक्राइबर्स, देन बोकुवा हर्षित ने भी कंप्लीट कर चुके हैं हंड्रेड के सब्सक्राइबर्स, देन शॉर्ट्स डिटेक्शन ने कंप्लीट कर चुके हैं one million subscribers and finally Sujal Thakral ने कंप्लीट कर चुके हैं eleven million subscribers. So many many congratulations to all of them. So या तो चलिए अब कुछ इंटरनेशनल स्टोरीज के बारे में बात करते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग बात करने वाले MrBeast versus T series के बारे में। सो गाइस जैसा कि आप देख सकते हो MrBeast versus T series का वॉर अब बढ़ते ही जा रहा है। उन दोनों के बीच में सब्सक्राइबर गैप अप्रोक्सीमेटली 40 मिलियन का हो गया है। तो ये जो सब्सक्राइबर रेस चालू होने वाला है इसके बारे में बात करते हुए MrBeast अपने इंडियन फैंस को भी एक मैसेज दिए। उन्होंने क्लैरिफाई करके बताया कि उनका ये जो सब्सक्राइबर रेस चल रहा है विद t series, वो पहले ही क्लैरिफाई करना चाहते हैं कि he loves his Indian fans and ये subscriber race has nothing to do with countries. उनको बस number one most subscribed YouTuber बनना है, दैट्स इट। तो आप ये सब्सक्राइबर रेस में किसको सपोर्ट कर रहे हो, MrBeast को या फिर t series को? मेरे को कमेंट्स में जरूर बताना। तो चलिए फाइनल स्टोरी के बारे में बात करते हैं। हम लोग बात करने वाले हैं द साइडमैन के बारे में। तो द साइडमैन को अपने ही रेस्टोरेंट ओपनिंग से बैन कर दिया गया है। जहां गाइस रिसेंटली उन्होंने अनाउंस किया था कि उनका एक रेस्टोरेंट ओपन होने वाला है एंड जिस जगह में ये रेस्टोरेंट खुलने वाला है उस जगह से उनको एक नोटिस आ गया कि they are banned from coming there, क्योंकि अप्रोक्सीमेटली दस हजार फैंस वहां आ जाएंगे एंड बहुत ज्यादा प्रॉब्लम्स हो जाएगा। तो इसके ऊपर रिएक्ट करते हुए केएसआई कहे सैड टाइम्स। बट यार गाइस वीडियो खत्म करने से पहले just wanted to inform you all कि I am not doing well, मेरा हेल्थ थोड़ा खराब है, but still I am trying my best कि तब तक वीडियोस आते रहे, तो सपोर्ट दिखाते रहना यार। बाकी वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया हो तो लाइक कर देना, चैनल को भी तक सब्सक्राइब नहीं किया हो तो जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब भी कर लेना। न्यूज सबमिशन का लिंक डिस्क्रिप्शन में, वहां से जाके आप कुछ news भेजोगे तो आपको क्रेडिट्स भी मिल सकता है मेरे डिस्क्रिप्शन में। सो या ऐसे सपोर्ट करते रहना, मिलते नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye.